Junction law, इसमें हम पढ़ने क्या वाले हैं। देखो हमारे पास इस तरीके से एक Junction हो सकता है और हो सकता है उसमें तीन से ज़्यादा रॉड्स हों, लेकिन अभी के लिए मैं तीन रॉड्स बना रहा हूँ, हो सकता है तीन सौ रॉड्स हों, तो फिर देख लेना आप। तीनों ही रॉड्स के हमें के वन, जैसे इसका के वन होगा, ए वन होगा, एल वन होगा, इसका के टू होगा, ए टू होगा, इसका एल टू होगा, इसका के थ्री होगा, ए थ्री होगा, एल थ्री होगा। और हमें बोल दिया जाएगा तीनों को अलग अलग टेम्परेचर में मेंटेन किया हुआ है। तो जैसे यहाँ का टेम्परेचर है टी वन, यहाँ का टेम्परेचर है टी टू, यहाँ का टेम्परेचर है टी थ्री। फिर हमसे पूछा जाएगा इस Junction का टेम्परेचर टी कितना है, कैसे सॉल्व करोगे? तो देखो स्टेडी स्टेट में क्या होगा ना, मान लो ये सबसे ज़्यादा गर्म है तो यहाँ से heat इधर जा रही होगी और फिर उसको ही डिस्ट्रीब्यूट होना पड़ेगा इधर या उधर। तो हमारे पास एक्चुअली जो यहाँ से heat करंट गया है वो यहाँ से और यहाँ से जो करंट जा रहा है उनके सम के बराबर होगा, यही हमें देखना। लेकिन इसको सॉल्व कैसे करें अगर हमें पता नहीं इनमें से कौन सा टेम्परेचर बड़ा है, क्या पता heat ऐसे आ रही हो, क्या पता heat ऐसे आ रही हो। इसको सॉल्व करने का जो तरीका है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस लिखेंगे। मान लो इसका रेजिस्टेंस है आर वन, इसका थर्मल रेजिस्टेंस है are to, इसका थर्मल रेजिस्टेंस आ गया आर थ्री। ये चीज़ें हम पता कर सकते हैं। अब, अब हम अज्यूम करेंगे यहाँ से, हम ऐसा बोलेंगे यहाँ पर से कुछ heat करंट इधर जा रहा था, कुछ heat करंट इधर जा रहा था, कुछ heat करंट इधर जा रहा था, चारों तरफ बाहर जा रहा है, तो ऑब्वियसली एक आध इनमें से नेगेटिव आने वाला है, है ना। सारी की तरफ वो जा तो सकता नहीं, यहाँ पे कोई heat जनरेट करने का सोर्स थोड़ी ना लगा हुआ है। तो इन तीनों आउटगोइंग करंट का जो सम है वो वैल्यू जीरो आने वाली है। तो हम यही लिखते हैं यहाँ पर H one plus H two plus H three is going to be zero. पता कैसे करोगे? तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं heat का जो फॉर्मूला है टेम्परेचर का डिफरेंस डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस, तो T minus T one divided by R one plus T minus T two divided by R two plus T minus T three divided by R three, this will be zero. ये हमने किया क्या है, इसका जो अंडरलाइंग प्रिंसिपल है वो है conservation of energy. कहाँ पर लगाया हमने? Junction पे। इस Junction पे कहीं से जितनी भी एनर्जी आ रही थी वो एनर्जी इक्वली, इक्वली तो नहीं, मतलब वो एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट जो हो रही है, इनकमिंग एंड आउटगोइंग एनर्जी को हमने बराबर कर दिया है। तो अब बहुत ही सिंपल है ये, अब इसके कैलकुलेशंस करते हैं तो एक अच्छा सा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
Three rods of copper, brass and steel are welded together to form a Y-shaped structure. Area of cross section of each rod is 4 square centimeter. सबका एरिया बराबर है। End of copper rod is maintained at 100 degree Celsius, whereas ends of brass and steel are kept at 0 degree Celsius. चलो बच गए, दो का सेम टेम्परेचर रखा हुआ, तो हमारे पास ये कॉपर है, आ, ये हमारे पास इस तरीके से ब्रास है और ये स्टील है, ये है कॉपर। कॉपर का एक एंड है 100 डिग्री सेल्सियस पे, यहाँ पर हमारे पास 0 डिग्री सेल्सियस, ये भी है 0 डिग्री सेल्सियस। सभी की कंडक्टिविटीज़ और लेंथ हमें दी हुई है। कॉपर की लेंथ है 46 सेंटीमीटर, ये वाली है 13, ये है 12 सेंटीमीटर। सारी वैल्यूज रख देते हैं और इनकी जो कंडक्टिविटीज़ हैं वो है 0.92, इसकी कंडक्टिविटी है 0.26 और इसकी कंडक्टिविटी है 0.12। सारी कंडक्टिविटीज़ हमें पता चल गई, लेंथ पता चल गई, एरिया हमें दिया ही हुआ है, तो हम सबके रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं। Rate of heat flow through copper rod is, तो हमें कॉपर रॉड के थ्रू जो heat फ्लो रेट है ये है हमारी एच, ये हमें पता करके बतानी है क्या है। तो उसके लिए कैसे सॉल्व करोगे, इसका देखो रेजिस्टेंस निकालो, इसका रेजिस्टेंस निकालो, ये सब दोनों पैरेलल में लगे हुए हैं। क्यों लगे हुए? देखो ये दोनों जीरो डिग्री सेल्सियस पे हैं। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। आपको पता करना पड़ेगा यहाँ का टेम्परेचर क्या है, वो भी आप बता सकते हो। इस क्वेश्चन का ही वो एक्सटेंशन हो जाएगा। तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। कैसे आया, सॉल्व करते हैं। सबसे पहले मैं सारे रेजिस्टेंसेस निकालूंगा। रेजिस्टेंस ऑफ कॉपर, रेजिस्टेंस क्या होता है, L upon K A. Length इसकी है, अब सी जी एस यूनिट में चल रहा है सब कुछ, है ना, सी जी एस में चल रहा है तो हम सी जी एस यूनिट में ही चलने देंगे। लेंथ की वैल्यू है 46 डिवाइडेड बाई के की वैल्यू दी है 0.92 और एरिया दिया है हमें 4 स्क्वायर सेंटीमीटर, तो उसको कन्वर्ट नहीं करना है, सी जी एस में चल रहा है ना, तो square centimetre is the correct unit. इसकी वैल्यू आ जाती है, आप देखोगे 92 46 का डबल होता है, लेकिन ये 0.92 है, तो यहाँ पे 0 0 लगा दोगे तो ये हो जाता है हमारा 1/2, ये हो जाएगा 50 डिवाइडेड बाई 4 यानी कि 25/2 आ जाता है 25 divided by 2। Resistance of brass, उसकी वैल्यू हो जाएगी, उसकी लेंथ है 13 डिवाइडेड बाई कंडक्टिविटी है 0.26 इंटू 4। अगेन यहाँ पे भी सेम दिख रहा है मुझे, ये 50 कट जाएगा और 50 बाई 4 यानी कि 25 डिवाइडेड बाई 2। और रेजिस्टेंस ऑफ स्टील, उसकी वैल्यू हो जाएगी 12 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई 0.12 और उसका भी एरिया है 4। यहाँ पर ये आ जाता है 100 डिवाइडेड बाई 4 यानी ये आ जाता है हमारे पास 25। हमारे पास तीन रेजिस्टेंस आ चुके हैं। ओके, तो अगर मैं इसको बोल दूं कि यार this is resistance R, this is resistance R, तो ये हमारा कितना हो जाता है ट्वाइस ऑफ आर। इसका मैं सर्किट डायग्राम बनाऊँ तो यहाँ पर हमारे पास लगा हुआ है रेजिस्टेंस आर, यहाँ पर लगा हुआ है हमारे पास रेजिस्टेंस आर, यहाँ पर लगा हुआ है हमारे पास टू आर, दोनों इस तरीके से मर्ज हो रहे हैं। ये है हमारे पास ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, यहाँ पर था हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। हमें क्या पता करना है कॉपर के थ्रू कितनी heat फ्लो रेट है। तो हमें जो पता करनी है वो है ये वाला एच। तो इफेक्टिवली यहाँ से जो heat है वही तो इस पूरे सर्किट में जो भी करंट है, heat करंट, वही पता करना है। तो हम इस सर्किट का इफेक्टिव रेजिस्टेंस पता कर लेते हैं। देखो इन दोनों का मिलकर के जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस वो हो जाएगा, वो हो जाएगा two R into R divided by two R plus R. तो ये हो जाता है हमारा two divided by three R. फिर साथ में एक ये वाला आर सीरीज में लगा हुआ है, तो हमारे पास आर इफेक्टिव की वैल्यू आ जाती है R effective is equal to R plus two by three R which is equal to five divided by three R. Okay, अब हमें एच पता करना है। एच की वैल्यू होती है delta T divided by R effective. Delta T temperature difference है hundred minus zero which is equal to hundred divided by R effective की वैल्यू आई है five divided by three time R. अच्छा, यहाँ पर आर नहीं रख सकता ना मैं, आर की वैल्यू यहाँ से क्या रखी थी मैंने ट्वेंटी फाइव बाई टू, इसी को मैं लिख दूंगा, ये हो जाता है मेरा three hundred divided by five into R की वैल्यू रखूँगा ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई टू। तो यहाँ से हो जाता है, आ, इस तरीके से आप इसको काट दोगे, three into four twelve, twelve into two ये भी ऊपर चला जाएगा, हो जाएगा twenty four divided by five which is equal to four point eight calorie per second, जो कि हमारी सी जी एस यूनिट है। Option number D is the correct answer. यहाँ पर अब आपके लिए एक होमवर्क, आपके लिए होमवर्क आपको बताना है कि यहाँ का जो टेम्परेचर है, Junction का टेम्परेचर है टी जे, उसकी वैल्यू कितनी है, ये आप कमेंट में सॉल्व करके बताओ। क्रशर्स, Junction Law का ये वीडियो पसंद आया तो आपको पूरी की पूरी YOLO सीरीज पसंद आने वाली है, जहाँ पे स्ट्रक्चर तरीके से सारे के सारे वीडियो लाइन से यूट्यूब पे एब्सोल्युटली फ्री में अवेलेबल है। देखो उनको मज़े से, अच्छी अच्छी रैंक लेके आओ, जो भी करना है करो, लेकिन एक काम ज़रूर करना, कमेंट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस क्यू आर कोड को स्कैन करो ताकि मुझे हेल्प मिले। कुछ डोनेट करोगे तभी तो मैं ऐसे और वीडियोस बना पाऊंगा। भूख लग रही है यार बहुत ज़्यादा, ओ एक बर्गर तो खिला दो। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।